ओके गाइस, तो अभी मैं आया हूँ माइक्रो सेंटर में। तो सर कैसे हो आप?
बहुत अच्छे, तुम कैसे हो?
मैं भी मस्त हूँ सर। नील सर, अभी लास्ट टाइम हम लोगों ने जब कवर किया था ग्राफिक कार्ड के प्राइजेस, और अभी के टाइम पे प्राइजेस में कितना फर्क आया है?
ज़्यादा के ज़्यादा 30 सीरीज का कार्ड का जो प्राइस है वो तो गिरा ही है। बेसिकली 16 सीरीज का जो कार्ड है 16 उसमें प्राइस काफ़ी स्टैग्नेंट है, बाकी 30 सीरीज का कार्ड का ओवरऑल गिरा ही है।
गिरा है। तो अभी स्टार्ट करते हैं सर प्राइजेस।
हाँ,
बेसिक से स्टार्ट करेंगे, बेसिक ज़्यादा हम लोग देखेंगे नहीं, बेसिक से स्टार्ट करके जाएंगे हाई एंड तक। आपके पास 4090 भी है ये टाइम पे, तो क्या क्या प्राइजेस चलो स्टार्ट करते हैं।
पहले तो बोला था कि 10 सीरीज का एक ही कार्ड अभी बाकी है, तो वो है 1050 Ti, चल रहा है, चला रहा है हम लोग, बिक भी रहा है थोड़ा थोड़ा, लेकिन बहुत मतलब कम होते जा रहा है इसका क्वेरी भी। लेकिन ये मेरे पास है, इसका प्राइस है 14,200 टैक्स पे।
ओके, पर आप सर सजेस्ट करते हो ये 1050 Ti अभी यूज़ करना?
नहीं, एक्चुअली फिलहाल जो मैं सजेस्ट करता हूँ, अगर किसी का बहुत ही बजट कॉन्स्टेंट है वो, तो मैं 1630 बोलता हूँ, क्योंकि ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस देखोगे तो दोनों में डिफरेंस तो है नहीं कुछ। डिफरेंस ये है कि इसमें GDDR6 memory है, और अगर इसका एंड ऑफ लाइफ होगा, 1050 Ti का एंड ऑफ लाइफ होगा, लेकिन इसका ड्राइवर ये नया लॉन्च है तो इसका ड्राइवर तो चलेगा कुछ दिन तक। इसका प्राइस है सेम प्राइस है 1050 Ti, वो भी 14,200 का है, ये भी 14,200 का है।
ओके, आते हैं नेक्स्ट इस पे सर। नेक्स्ट आते हैं 2060 सीरीज पे।
तो इसके बाद आता है 2060 में। 2060 और 2060 सुपर का थोड़ा थोड़ा क्वेरी आ रहा है और प्राइस भी बहुत गिर चुका है क्योंकि लोग इन्वेंटरी खाली कर रहे हैं। तो 2060 इनो का प्राइस हो गया 22,400 रुपया। इसके बाद अगर हम देखेंगे तो गीगाबाइट का 2060 सुपर है, ये काफी हद तक कभी कभी 3050 को बीट कर देता है, तो इसका अभी भी क्वेरी आता रहता है। तो इसका भी प्राइस आ गया करीब 23,500 रुपया के आसपास।
ओके, आते हैं 30 सीरीज पे। अभी 30 सीरीज के मेन 3050 के 3050 का सर क्या चल रहा है?
3050 गीगाबाइट का जो प्राइस है, इसका प्राइस है 26,550 रुपया।
तो इसमें सर देखने चाहिए अलग अलग ब्रांड्स में स्टार्टिंग ब्रांड्स क्या हो रहा है,
स्टार्टिंग ब्रांड्स में तो मैं बोलूंगा इनो 3D colourful, दोनों स्टार्टिंग में हो गए। मुझे जो लगता है 3050 का प्राइस जल्दी गिरेगा, क्योंकि तुमको भी पता है 8GB का 3060 आ चुका है, तो वो अगर आ जाएगा तो 3050 का कोई पॉइंट नहीं रहेगा, क्योंकि मुझे लगता है 3050 जो लॉन्च करेगा वो इस प्राइस पॉइंट में आना चाहिए, तो ये और भी गिरेगा।
बराबर है। आते हैं 3060 पे अभी सर। 3060 जरा हॉट कार्ड है अभी। 3060 के प्राइसिंग ड्रॉप होने के कारण बहुत अच्छे अच्छे पीसी बिल्ड हो रहे हैं।
एग्जैक्टली।
आपके पास सर अभी क्या प्राइसिंग चल रहा है?
मेरे पास ये जो है ये कलरफुल का है, इसका प्राइस है 31,300। ये डुअल फैन कार्ड है, लेकिन बहुत ही अच्छा कार्ड है क्योंकि कूलिंग अच्छा है इस कार्ड का, और वारंटी जो है ये डायरेक्टली राशि से मिलता है, तो मतलब टेक्निकली अगर देखने जाए तो आसूस और कलरफुल का सिमिलर वारंटी हो गया। वारंटी एक्सपीरियंस अगर खराब है तो खराब है, अच्छा है तो अच्छा है। कलरफुल का कार्ड अच्छा बिकता है। कलरफुल का पर्टिकुलरली वल्कन, तुमने पहली बार भी हम लोग दिखाए थे, वल्कन बहुत सारे हैं मेरे पास, और वल्कन बहुत ही प्यारा कार्ड है, मतलब वो बिकता भी बहुत है। उसी हिसाब से मतलब अल्ट्रा जो कार्ड हो गया वो भी अच्छा है, और एंट्री लेवल में भी बहुत अच्छा कार्ड है।
आते हैं सर आई गेम सीरीज पे अभी कलरफुल के आई गेम मैं ऐसा देख रहा हूँ सर, पूरे इंडिया में जो कलरफुल का जो स्टॉक है, कलरफुल का कंप्लीट स्टॉक सिर्फ आप ही रख रहे हो। Be it I game, be it normal, be it Vulcan series, सारे कलरफुल का stock starting from 3060 Ti to 3090 Ti भी आपके पास है। तो आते ही 3060 आई गेम के ऊपर, तो क्या प्राइस चल रहा है?
ये एक्चुअली ये कलरफुल का बहुत ही हिट कार्ड था, क्योंकि मतलब इतना कम प्राइस में व्हाइट कार्ड मिलता नहीं था, ये बिकता भी बहुत है। कोई व्हाइट बिल्ड करने के लिए this is the go to card for white builds with 3060। तो इसका प्राइस आ जाएगा लगभग 33 के आसपास, तो All including GST,
All including GST। और ये सारे जिन हम लोग ने प्राइजेस बताए सारे विद इंक्लूडिंग GST।
सारे के सारे इंक्लूडिंग GST है।
आते हैं सर नेक्स्ट कार्ड पे गीगाबाइट की 3060 पे।
गीगाबाइट का ये हो गया Eagle OC edition. Eagle OC edition जो है इसका प्राइस आ गया करीब करीब 34,500 के आसपास।
आते हैं सर गैलेक्स के वाइट एडिशन पे। अभी गैलेक्स का वाइट एडिशन का क्या अभी चल रहा है, क्योंकि ये कार्ड बहुत अच्छा है।
गैलेक्स का, हाँ गैलेक्स का एडिशन, ये दो फैन का कार्ड है, लेकिन फैन का साइज जो है काफी बड़ा है, तो ये जो है इसका प्राइस आ रहा है 36,800 के आसपास।
ये हो गया गैलेक्स के बारे में सर। MSI के ऊपर आते हैं, MSI Ventus series. Ventus series का क्या प्राइस है?
MSI का वेंटस सीरीज का प्राइस आ रहा है 36,000 इंक्लूडिंग टैक्स। ये भी डुअल फैन है, लेकिन वही वेंटस 2X है, MSI का नाम से बिकता है और कार्ड भी अच्छा है। वेंटस का कार्ड बेसिक लेवल में तो अच्छा कार्ड ही होता है, कार्ड टू कार्ड वेरी करता है, लेकिन ये फिलहाल बहुत ही अच्छा कार्ड
अभी आते मेन कार्ड के ऊपर जो प्राइसेस ड्रॉप अभी करंटली होना चालू हुआ है ये क्वार्टर से, 3060 Ti।
है।
3060 Ti का सर बहुत अच्छे प्राइसिंग हो गए हैं मुंबई में, तो बहुत अच्छे प्राइसिंग चल रहे हैं। Kolkata में क्या चल रहा है?
तो इसके बाद आते हैं 3060 Ti पे। 3060 Ti में पहला मॉडल है ये इनो का, ये OC वाला मॉडल है। OC वाला मॉडल जो है इसका प्राइस आ गया 38,400।
ओके, 38 हो गया, 39 था पहले, 39,500, 39 चल रहा था, एक एक हज़ार रुपये स्लोली स्लोली ड्रॉप हो रहा है।
हाँ, स्लोली स्लोली ड्रॉप हो रहा है वही।
तो आते हैं नेक्स्ट कार्ड के ऊपर जो मेन है आपका।
नेक्स्ट कार्ड हो गया, हाँ नेक्स्ट कार्ड हो गया, ये है गीगाबाइट का ईगल। फिलहाल इनो का जो OC card है ये दोनों का लगभग क्वालिटी सिमिलर ही है, लेकिन इसका प्राइस थोड़ा ज्यादा है, ये 39,500 हो गया, वही तुम जो कह रहे थे वही प्राइस में आ गया। उसके बाद मेरे पास गैलेक्स का है, ये डुअल फैन कार्ड है, लेकिन ये आपका थोड़ा महंगा आ रहा है, ये आ रहा है 41,300 में, वही
से अच्छा अगर देखने जाए तो आपका कलरफुल का जो आई गेम है वो बहुत value for money series है।
कलरफुल। एग्जैक्टली।
आते कलरफुल आई गेम की सीरीज पे, तो इसका क्या प्राइस चल रहा है सर अभी?
मेरे पास फिलहाल आई गेम में वल्कन है, ये मेरे पास 3090 Ti में भी है, तो इसका जो प्राइस है, इसका प्राइस चल रहा है 42,000 ऑल।
बहुत अच्छा कार्ड है, दिखने में भी बहुत अच्छा है, लुक्स में भी बहुत अच्छा है, परफॉर्मेंस में भी है।
हाँ, और थर्मल्स तो लाजवाब है इनका।
ओके, तो नेक्स्ट कार्ड पे आते हैं सर ऑरस सीरीज पे, गीगाबाइट के ऑरस सीरीज 3060 Ti, उसका क्या रेंज चल रहा है अभी?
हाँ, ऑरस का जो है इसका भी थोड़ा महंगा है, क्योंकि फैन मैन में RGB का पैसा तो लेना पड़ेगा ना, तो और ऑरस ब्रांडिंग का भी पैसा लेना पड़ेगा, तो इसका प्राइस आ रहा है 47,000 इंक्लूडिंग टैक्स।
तो ये हो गया 3060 Ti के ऊपर सर। 3070 आपके पास अवेलेबल नहीं है, तो एक अप्रॉक्स प्राइस बता सकते हो 3070 का क्या रेंज से चलेगा?
3070 मेरे पास नहीं है, 3070 Ti मेरे पास बहुत अच्छा प्राइस में है, तो 3070 लगभग 50,000 के आसपास में आता है। अगर कोई मतलब कस्टमर उतना जिद पे अड़ा है कि मुझे यही चाहिए तो हम मंगवा देते हैं, मार्केट में तो मिल ही जाता है। आ जाते हैं 3070 Ti पे। 3070 Ti पे पहला कार्ड मेरा पास जो है वो है इनो 3D का, ये XT card है, इसका प्राइस आ जा रहा है 56,500। तो वही मैंने बोला, मतलब वही 5-6 हजार का डिफरेंस आ रहा है लगभग। इसके बाद मेरे पास जो कार्ड है वो है जोटैक का, ये ट्रिनिटी कार्ड है, ट्रिनिटी जो का वेरिएंट है वही कार्ड है, इसका प्राइस आ गया 57,000 इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस। और एक्चुअली सेम प्राइस में मेरे पास MSI भी है, MSI का जो वेंटस 3X model है ये भी मेरे पास वही सेम प्राइस में है, 57,000 इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस।
तो सर अभी सेकेंड हैंड कार्ड्स का ज़रा मार्केट में फ्लडेड हो रहे हैं, सेकेंड हैंड कार्ड्स बहुत कम प्राइस में मिल रहे हैं, तो आप सजेस्ट करते हो कि सेकेंड हैंड कार्ड्स लेना, क्योंकि बहुत कम प्राइस में, जैसे कि जो 3090 1 लाख में है, सेकेंड हैंड कार्ड 48,000 में आ रहा है, आप सजेस्ट कर रहे हो ये यूज कार्ड्स लेना?
देखो एक्चुअली बात यह है कि जो हम सबको पता है ये यूज कार्ड कहाँ से आ रहा है, सारे माइनिंग सारे के सारे माइनिंग के कार्ड्स है।
बराबर,
इसमें से कुछ कार्ड मतलब if mind properly card का वारंटी कम होता है, बट if not उसका कोई भरोसा नहीं। तो ultimately it's your money, it's your choice, but the thing is I don't suggest at all. RMA का इशू आ सकता है काफी काफी कार्ड अगर पता चलता है, क्योंकि मैक्सिमम जो होता है कार्ड में हीट के वजह से उसका जो थर्मल पैड जो है वो गल जाता है, उससे पानी निकल आता है, तो वो इजीली स्पॉटेड होगा किसी भी सर्विस सेंटर में। अगर वारंटी कोई डिनाई कर देगा तो कोई ऑप्शन नहीं रहेगा। तो आते हैं 3080 में। 3080 में पहला मेरे पास जो कार्ड है ये है 3080 गैलेक्स का SG card है। मुझे फिलहाल में पता चला कि SG का फुल फॉर्म क्या है, पहले पता नहीं था। SG का फुल फॉर्म है सीरियस गेमिंग। गैलेक्सी का जो कार्ड है इसका प्राइस है 75,500 इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस। और मेरे पास और एक कार्ड है, यूनिक कार्ड है। यूनिक इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि मुझे नहीं लगता किसी के पास स्टॉक है। अगर किसी के पास होगा भी एक दो पीस पड़ा है, मेरे पास भी दो पीस पड़ा है, ज्यादा नहीं है। ये 3080 स्ट्रिक्स आसूस का, इसका प्राइस आ जाएगा 82,600 इंक्लूडिंग टैक्स। 3080 Ti मेरे पास पहला जो है ये है गैलेक्स का। गैलेक्स का प्राइस आ गया 87,300 इंक्लूडिंग टैक्स। गैलेक्स का ये भी SG card है। उसके बाद अगर हम आते हैं तो ये मिल जाएगा आपको गेमिंग ओसी गीगाबाइट का, ट्रिपल फैन कार्ड में स्टैंडर्ड हो गया ये। इसका प्राइस आ जाएगा 87,000 इंक्लूडिंग टैक्स। और उसके बाद जो विजन जो कार्ड है, व्हाइट कार्ड है, ये भी थोड़ा कम मिल रहा है अभी, बहुत रेयर है, तो ये भी मेरे पास है।
रेयर है, बहुत रेयर है।
इसका प्राइस आ जाएगा वही 87, 86, 800 ऐसा कुछ, लगभग सेम ही प्राइस है गेमिंग ओसी के साथ। अब आते हैं 3090 पे। 3090 पे ये जो है ये मेरे पास ईगल है गीगाबाइट का, इसका प्राइस आ रहा है 99,000 इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस,
वाह, मतलब 1 लाख के नीचे हो गया फाइनली।
1 लाख के नीचे होगी। और उसके बाद जो कार्ड मेरे पास है और बहुत ही धमाकेदार प्राइस में है वो है आई गेम का 3090 Ti Vulcan. Guess करो कितना प्राइस है इसका।
1,10,000 के नीचे रहना चाहिए।
तो ये आ रहा है मेरे पास 1,05,000 इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस।
वाह, बहुत अच्छा प्राइस है।
बहुत ही अच्छा प्राइस है। ये भी मेरे पास दो पीस पड़ा है, लेकिन कार्ड है बहुत ही तगड़ा, जैसे तुमको पता ही है। इसके बाद हम आ रहे हैं नए लॉन्च पे 4090 पे।
4090। तो सर एक क्वेश्चन है, आपने 3090 का इतना कम प्राइस दिया, 4090 लॉन्च हो रहा है तो लोग 30% 40% पावर एफिशिएंसी है, पावरफुल कार्ड है, उन पे ही जाएंगे कि 3090 पे जाएंगे, TI पे जाएंगे?
अब ये मुझे लगता है बाकी का सर SKUs 4080 4070 launch होने के बाद, उसके बाद मुझे लगता है 40 सीरीज का सेल बढ़े या ना बढ़े, 30 सीरीज का सेल तो बहुत बढ़ेगा। और तब मतलब फिर से 30 सीरीज का मुझे लगता है थोड़ा थोड़ा प्राइस इंक्रीज भी हो सकता है, क्योंकि बेसिकली अगर लोग देख लेगा क्योंकि 4080 का थोड़ा थोड़ा बेंचमार्क लीक होके आ रहा है, तो कहीं कहीं पे बेसिकली 3090 Ti से जो है कहीं पे 40 to 60% lead आ रहा है, कहीं पे 20 to 30% lead आ रहा है, तो ये देखने का एक चीज है। और फिलहाल रेडियन का भी जो कार्ड है, मतलब 7900 XTX के बाद हम छोड़ भी दे, रेडियन का एक ट्यूनिंग यूटिलिटी आया है, वो भी बीटा स्टेज में अभी रिलीज नहीं हुआ है, तो उसमें ऐसा दिखा गया है 6800 XT जो है वो 3090 Ti का बराबर का परफॉर्मेंस दे रहा है। यूटिलिटी का रिलीज हो गया है, उसमें बग्स नहीं आ रहे हैं, तो मुझे लगता है कि रेडियन का भी कार्ड का सेल बढ़ेगा और मतलब ये इतना फ्री का परफॉर्मेंस कौन नहीं चाहेगा, बात वही है।
आते हैं सर 4090 के प्राइसेस पे। 4090 का क्या प्राइस है?
4090 का जो प्राइस है, मेरे पास दो ही कार्ड बचा है, क्योंकि मेरे पास जोटाक का भी था, जोटाक का जो एम्प एक्सट्रीम एरो है, वो मेरा पहला I think India में, कलकत्ता में तो इसमें तो पहला जरूर है, इंडिया में भी शायद पहला बिका था। मतलब एम्बार्गो उठते ही वो मतलब कस्टमर मेरे दुकान का 2 दिन से चक्कर लगा रहा था कि सर चाहिए चाहिए चाहिए। उसके बाद एक MSI का गेमिंग एक्स ट्रियो था, वो भी बिक गया मेरे पास। और ये कार्ड भी एक्चुअली मेरे पास टफ जो थे, टफ और भी थे, टफ भी एक बिक गया। ये कलरफुल का है, कलरफुल का NV है, नाम पे मत जाइए क्योंकि बैटल एक्स हमको लगता है कि कलरफुल का सबसे बेसिक कार्ड है, लेकिन अगर आप कार्ड को फिजिकली देखेंगे, हीट सिंक का डिजाइन मान लो, वेट मान लो, this is a very good card.
Right
और इसका प्राइस आ रहा है 163 इंक्लूडिंग ऑल टैक्सेस। प्राइस भी काफी अच्छा है और मुझे लगता है कि इस प्राइस में ये बहुत ही अच्छा कार्ड है। बट कलरफुल का रहता है, value for money card always रहता है। और
राइट, क्योंकि अभी जो कार्ड्स है वो 180 170 प्लस हो गए हैं।
वो एग्जैक्टली टफ का प्राइस, ये जो वेरिएंट है पहले बता देता हूँ, ये नॉन ओसी वेरिएंट है, ओसी वेरिएंट नहीं है।
तो आते हैं टफ के ऊपर सर, टफ का क्या चल रहा है अभी?
इसका प्राइस आ रहा है 167 इंक्लूडिंग टैक्सेस। मेरे पास स्ट्रिक्स फिलहाल नहीं है, स्ट्रिक्स भी आने वाला है, टफ ओसी भी आने वाला है, वो मुझे लगता है नेक्स्ट वीक तक घुस जाएगा। 4080 भी आने के बाद वो भी नेक्स्ट वीक लॉन्च है वही।
4080 तो sir next week launch है। तो आते हैं सर अभी AMD cards के ऊपर। AMD cards अभी करंटली बहुत वैल्यू फॉर मनी हो रहे हैं, प्राइसेस बहुत कम हो गए। तो AMD cards के आपके पास क्या क्या वैल्यू फॉर मनी प्राइसेस है?
चलो आते हैं AMD का कार्ड में। AMD का लाइनअप में सबसे सस्ता है RX 6400 फिलहाल। ये जो है ये 4 GB का कार्ड है, DDR6 card है और इसका प्राइस जा रहा है अभी गीगाबाइट में 11,800 और अगर MSI में चले जाए तो 12,000। तो 6500 XT में मेरे पास है फिलहाल MSI का ये कार्ड का भी अभी थोड़ा थोड़ा क्वेरी आ रहा है, इसका प्राइस आ रहा है 16,000 रुपया। और इसके पास मेरे पास जो है वो है गीगाबाइट का 6500 XT same card है, ये ट्रिपल फैन कार्ड हो गया, इसका प्राइस 200 रुपये ज्यादा है, ये 16,200 का करीब में आता है। इसके बाद जो कार्ड आ रहा है ये आ रहा है RX 6600, ये Asus का कार्ड है 12 फैन वाला, इसका प्राइस आ रहा है फिलहाल 26,000 रुपया और ये मतलब 3060 का टक्कर के कार्ड में नियर बाई परफॉर्मेंस देता है, एकदम तो बीट नहीं कर सकता है। उसके बाद आ रहा है 6600 XT और ये कार्ड जो है ये प्राइस अभी आ रहा है इसका 29,000 रुपया इंक्लूडिंग टैक्स। उसके बाद 6650 XT ये है, ये ईगल का है ट्रिपल फैन, इसका प्राइस आ रहा है सेम एक्चुअली 6600 और 6650 अभी सेम प्राइस जा रहा है 29,000 रुपया। उसके बाद अगर हम देखते हैं 6700 जो है, 6700 का प्राइस आ रहा है करीब 39,000 इंक्लूडिंग टैक्स। ये सफायर का कार्ड है, गीगाबाइट या MSI में भी मिल जाएगा। और उसके बाद जो है 6700 XT जो है इसका प्राइस आ रहा है 41,500 के आसपास।
68 69 XT sir आप बैक टू बैक कर रहे हो।
हाँ, क्योंकि मतलब उतना क्वेरी उन कार्ड का नहीं है। हाँ।
Okay, thank you so much sir इतने सारे हमें ग्राफिक कार्ड्स बताने के लिए। I hope guys आपको कंप्लीट वीडियो अच्छा लगा रहेगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care and all wishes come true guys, bye bye.